Hello friends, GST income tax, tax की प्रैक्टिस, इसके बारे में तो हम लोग कई बार बात कर चुके हैं। आज इस वीडियो में बात करेंगे कि मैं अपनी प्रैक्टिस कैसे करता हूँ, कौन-कौन से इक्विपमेंट मैं यूज़ करता हूँ, चाहे वो लैपटॉप हो या सिस्टम हो या प्रिंटर हो, मैं क्या यूज़ करता हूँ, कैसे यूज़ करता हूँ, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे, जिससे कि आपको भी आइडिया होगा कि अगर आप अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो आपको किन-किन इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि मैं किन-किन चीज़ों को यूज़ करता हूँ।
सबसे पहले लेके चलता हूँ मैं आपको अपने केबिन के अंदर। कुछ ऐसा दिखता है हमारा केबिन अंदर से, इसको हमने एक वीडियो में आपको दिखाया भी हुआ है। और सबसे पहले बात करते हैं अपनी डेस्कटॉप की। जब मैं सिस्टम मतलब जब मैं ऑफिस में होता हूँ तो मैं प्रेफर करता हूँ लैपटॉप से ज़्यादा अपने डेस्कटॉप को, because desktop पे काम करना ईजी होता है और बहुत हैंडी होता है, फास्ट काम होता है, तो मुझे डेस्कटॉप बड़ा अच्छा लगता है। अब इसको मैंने ख़रीदा नहीं था, मतलब मैंने असेंबल करवाया है, इसलिए सीपीयू किसी और कंपनी का है और जो मॉनिटर है वो है हमारा एचपी का रेटिना डिस्प्ले है। अब हम लोग बीइंग अ प्रैक्टिशनर दिन भर सिस्टम पे देखते हैं तो आँखों का भी सेफ रहना थोड़ा सा कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है, तो रेटिना डिस्प्ले आँखों पर कम इम्पैक्ट पड़ता है इससे। और ये तो हो गया हमारा मॉनिटर। और जो हमारा सीपीयू जो है, अगर मैं सीपीयू की बात करूं तो वो है जेब्रॉनिक्स कंपनी का। अच्छा, इसको भी मैंने करीब हो गया होगा प्री पैंडेमिक लिया था, तो छः सात साल तो हो गए होंगे। तब से मैं इसको कई बार असेंबल कराता रहता हूँ, चेंज करता रहता हूँ। सीपीयू की सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसको अपने हिसाब से असेंबल कर सकते हो, कभी पुराना नहीं होता है। जैसे पहले ये चार जी बी था, मैंने इसको बढ़ा के आठ जी बी कर लिया, फिर एस एस डी भी लगवा लिया। एस एस डी से क्या होता है कि सिस्टम बहुत फास्ट चलता है। तो मैं ऑफिस में अपना डेस्कटॉप यूज़ करता हूँ, और जब कहीं बाहर जाता हूँ क्लाइंट मीटिंग या फिर घर पे काम करना होता है तो मैं प्रेफर करता हूँ अपना लैपटॉप। तो लैपटॉप ये डेल का है और ये भी करीब तीन साल पुराना हो चुका है। इसमें पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी है, ये भी बहुत फास्ट है। तो अगर आप भी प्लान कर रहे हो सिस्टम या डेस्कटॉप लेना तो एक बेसिक चीज़ ज़रूर होनी चाहिए S S D. S S D होने से सिस्टम काफ़ी फास्ट चलता है और काम करने में मज़ा आती है। तो ये है हमारा लैपटॉप और है ये हमारा सिस्टम। ऑफिस में मैं यूज़ करता हूँ डेस्कटॉप, बाकी लैपटॉप वगैरह। अच्छा, प्रिंटर की अगर बात करें तो मैं प्रिंटर भी दो यूज़ करता हूँ। ये है एचपी का ही लेजर प्रिंटर। ये मैं यूज़ करता हूँ जब मुझे ज़्यादा प्रिंट आउट निकालना होता है, जैसे ऑडिट रिपोर्ट हो गई, कंपनी की फाइलिंग की रिपोर्ट हो गई, तो वो होती है फोर्टी पेजेस, फिफ्टी पेजेस, तो उसके लिए अपना होता है लेजर प्रिंटर। ये एक मिनट में आराम से निकाल देता है, बारह पंद्रह पेजेस आराम से निकालता है, बल्कि ज़्यादा ही निकालता है। इसकी स्पीड बहुत अच्छी है। दूसरा ये है हमारा, ये भी एचपी का ही प्रिंटर है, ऑल इन वन है। और ये तो जब प्रैक्टिस मैंने स्टार्ट की थी तभी लिया था, इसको भी आराम से आठ दस साल हो चुके होंगे। जितना पुराना मैं प्रैक्टिशनर हूँ उतना ही पुराना ये भी है। इसमें आप मतलब इससे प्रिंटिंग भी हो जाती है और स्कैनर भी है, फ़ोटोकॉपी भी हो जाती है, सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो और कलर प्रिंट आउट भी आ जाता है। हालांकि कलर प्रिंट आउट की नीड बहुत कम होती है, बट वो भी इससे निकल जाता है। तो यही बेनिफिट है। तो दो हमारे पास प्रिंटर भी हैं, ये लेजर फास्ट प्रिंटिंग के लिए, बाकी कामों के लिए ये भी अच्छा काम करता है, बट अब ये थोड़ा सा पुराना हो चुका है। उसके अलावा एंटरटेनमेंट के लिए एक छोटा सा स्पीकर लगा रखा है, जब काम करते करते बोर हो जाते हैं तो थोड़ा सा एंटरटेनमेंट भी हो जाता है। मैं गाने सुनते हुए ही काम करता हूँ, बहुत ज़्यादा मतलब टेंशन लेके काम नहीं करता हूँ, बहुत चिल तरीके से गाने वाने सुनते हुए काम करता हूँ। फिर ये है हमारा, देखिए ये मेरा माइक है जो मैंने अपने टेबल से ही लगा रखा है। कई वीडियोस में आपने देखा होगा, जब मुझे वीडियो बनाना होता है तो मैं इसको ऐसे करके ऐसे करके सीधे कर लेता हूँ, और जब वीडियो बना लेता हूँ तो इसको मैं वापस इस तरफ कर देता हूँ। तो ये मेरा यूट्यूब का माइक है, ये आपने मेरे videos में देखा होगा, इससे क्वालिटी काफ़ी अच्छी आती है। तो डेस्कटॉप, लैपटॉप, दो प्रिंटर, स्पीकर और ये माइक, और सबसे इम्पॉर्टेंट ये है हमारा माउस पैड। तो ये माउस पैड है, तो इसका बेनिफिट क्या होता है कि इस पर जब लैपटॉप रख के काम करते हैं तो लैपटॉप उतना स्लिपरी नहीं होता है, एक तो ये चीज़ हो जाती है। और दूसरा इस पर आप देखो वर्ड, एक्सेल, पीपीटी, ऑफिस 365, उनके क्या है शॉर्टकट्स भी लिखे हुए हैं, तो कभी-कभी ये भी काम आ जाते हैं, काम करते करते कहीं फंस जाओ तो शॉर्टकट्स काम आ ही जाते हैं। तो ये माउस पैड ये तो मतलब डेढ़ दो सौ रुपये का होगा। तो ये हैं वो इक्विपमेंट्स जो मैं अपनी प्रैक्टिस के लिए यूज़ करता हूँ। तो अगर आप अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट करने की सोच रहे हो तो आप देखिए बेसिक चीज़ एसएसडी होना चाहिए। अब आप अपनी प्रेफरेंस के ऊपर चाहे डेस्कटॉप ले लो चाहे लैपटॉप ले लो, और प्रिंटर मैं आपको ये सजेस्ट कर सकता हूँ, अच्छा प्रिंटर है। देखिए स्कैनर फोटोकॉपी अब नीड नहीं आती है, मोबाइल में स्कैनर आ चुके हैं तो इसकी कोई ऐसे बहुत ज़्यादा नीड नहीं होती है। प्रिंटर आपके पास होना चाहिए फास्ट, और ये बहुत कॉस्ट इफेक्टिव भी है। ये एक पेज की कॉस्ट 20-25 पैसा आती है, एक बार मैं रिफ़िल कराता हूँ तो 1000 प्रिंट आराम से निकलते हैं। तो ये प्रिंटर पता नहीं मॉडल नंबर क्या है, बट हाँ एचपी का है, लेजर प्रिंटर है, तो ये आप ले सकते हो। तो ये वो इक्विपमेंट्स हैं जो मैं यूज़ करता हूँ अपनी प्रैक्टिस के लिए।